नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल TrueInvesting पर। हमारा ये वीडियो है एक ऐसी इन्वेस्टिंग strategy के ऊपर जिसे सक्सेसफुल इन्वेस्टर सजेस्ट करते हैं। हम इस वीडियो में जानेंगे कि ये इन्वेस्टिंग strategy कौन सी है और हम इसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इन्वेस्टिंग एक सिंपल प्रोसेस है और हमें इसमें बड़ा प्रॉफिट तब होता है जब हम ऐसी कंपनियों में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं जो अपने बिजनेस में काफ़ी स्ट्रांग हो और लंबे समय तक अपने रेवेन्यू और प्रॉफिट को बढ़ाती रहती है। पर सवाल है कि ऐसी कंपनियां हमें कैसे मिलेगी? और दोस्तों, इसी सवाल का जवाब ढूंढने में हेल्प करता है WIIW strategy. दोस्तों, WIIW strategy का मतलब है winning industry and industry winners. इस strategy में हम पहले ऐसी इंडस्ट्री को पहचानने की कोशिश करते हैं जो अगले कुछ सालों में विनर हो सकती है, यानी ऐसी इंडस्ट्री जिसके अगले तीन से पाँच सालों में तेज़ी से ग्रो होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। और फिर हम अपने चुने हुए इंडस्ट्री में टॉप की चार से पाँच कंपनियों को पहचानने की कोशिश करते हैं जो अगले कुछ सालों में उस इंडस्ट्री में विनर हो सकती है, यानी ऐसी कंपनियां जो हमारे चुने हुए इंडस्ट्री में स्ट्रांग है और जिनके अगले तीन से पाँच सालों में रेवेन्यू और प्रॉफिट तेज़ी से बढ़ने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हैं। इसके बाद हम अपने चुने हुए चार से पाँच कंपनियों का अच्छे से एनालिसिस और कंपैरिजन करते हैं और फिर उनमें से एक या दो कंपनियां जो हमें बेस्ट लगती हैं हम उनमें इन्वेस्टमेंट कर देते हैं। इस तरह दोस्तों, winning industry and industry winners की strategy में तीन स्टेप्स होते हैं। पहले स्टेप में हम इंडस्ट्री सेलेक्ट करते हैं, दूसरे स्टेप में हम उस इंडस्ट्री में अच्छी कंपनियां सेलेक्ट करते हैं और फिर तीसरे स्टेप में उन कंपनियों का एनालिसिस और आपस में कंपैरिजन करते हैं। इसके बाद जो कंपनियां हमें बेस्ट लगती हैं हम उसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं। अब दोस्तों, आपके मन में ये सवाल ज़रूर आया होगा कि आखिर हम कैसे एक विनिंग इंडस्ट्री और फिर उस इंडस्ट्री की सबसे अच्छी कंपनी को पहचान सकते हैं और आखिर में उन कंपनियों का कंपैरिजन कैसे करेंगे। तो आइए पहले ग्रोइंग इंडस्ट्री को समझते हैं। दोस्तों, एक ग्रोइंग इंडस्ट्री वो होती है जिसके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज का इस्तेमाल बहुत तेज़ी से बढ़ता जा रहा है। हम खुद अपने घर में ध्यान से देखें तो कई सारे प्रोडक्ट्स और सर्विसेज हमें मिलेंगी जिनका यूज हमारे घर में पाँच से सात साल पहले नहीं किया जाता था, पर अब हम उन्हें यूज कर रहे हैं और शायद करते रहेंगे। साथ ही इंडिया जैसे जैसे एक डेवलपिंग कंट्री से डेवलप्ड कंट्री होती जाएगी, डेवलप्ड कंट्रीज़ की लाइफस्टाइल से रिलेटेड प्रोडक्ट्स और सर्विसेज इंडिया में आते जाएंगे और हमें उनमें बहुत ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिलेगा। आइए हम एक एग्जाम्पल से इस strategy को समझते हैं। दोस्तों, हम और आप अपने आसपास देख सकते हैं कि लोगों में स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टिंग करने की सोच काफ़ी बढ़ती जा रही है। आज से पाँच साल पहले हम मुश्किल से ही किसी को स्टॉक्स या म्यूचुअल फंड्स की बात करते सुनते थे, पर आज बहुत सारे प्लेटफॉर्म से इन्वेस्टिंग एजुकेशन लोगों तक पहुंच रही है, जिस वजह से लोगों में स्टॉक मार्केट इन्वेस्टिंग करने की अवेयरनेस काफ़ी बढ़ रही है।
और इंडिया में अभी भी मुश्किल से पाँच परसेंट लोग ही स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं। इस तरह हम ये कह सकते हैं कि इंडिया में आने वाले पाँच से दस सालों में स्टॉक मार्केट और मनी मैनेजमेंट से जुड़े बिजनेस काफ़ी ग्रो कर सकते हैं, जैसे broking firms, asset management companies, portfolio management services या फाइनेंशियल प्लानिंग सर्विसेज। अब हम इन चुनी हुई इंडस्ट्रियों में टॉप की चार से पाँच कंपनियों को सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे हम ब्रोकिंग कंपनीज में Motilal Oswal financial services, ICICI securities, Angel Broking, five Paisa capital, Geojit financial services और ऐसी कई कंपनियों को चुन सकते हैं। वहीं हम एसेट मैनेजमेंट कंपनीज में H D F C asset management, Nippon Life India asset management, U T I asset management और आदित्य बिरला कैपिटल जैसी कंपनियों को चुन सकते हैं। अब दोस्तों, हम ब्रोकिंग और एसेट मैनेजमेंट दोनों इंडस्ट्रियों में अपने चुने हुए कंपनियों का एनालिसिस और कंपैरिजन करेंगे, जिसके बाद जो भी कंपनी हमें बेस्ट लगेगी हम उसमें इन्वेस्ट करेंगे। दोस्तों, हम एनालिसिस में कंपनियों की फाइनेंशियल स्ट्रेंथ और परफॉर्मेंस और वैल्यूएशन को देखेंगे और इन सभी पैरामीटर्स पर सभी कंपनियों को कंपेयर करेंगे। हम कंपनियों का R O E, R O C E, E P S growth, P E ratio, interest coverage ratio, debt to equity ratio, book value, net profit margin, change in promoter holdings etcetera जैसी इंपॉर्टेंट चीज़ों को चेक करेंगे। फिर हम कंपनियों के एनुअल रिपोर्ट को पढ़कर हर कंपनियों को ज़्यादा से ज़्यादा जानने की कोशिश करेंगे और फिर जो कंपनी हमें बेस्ट लगेगी हम उनमें इन्वेस्ट करेंगे। दोस्तों, ऐसा हो सकता है कि हमें कंपनियों का एनालिसिस और कंपैरिजन करने के बाद भी कोई कंपनी इन्वेस्ट करने लायक ना लगे। इससे हमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हम फिर अपनी समझ से दूसरी इंडस्ट्री सेलेक्ट करेंगे और ये प्रोसेस फिर से करेंगे। दुनिया के बेस्ट स्टॉक पिकर्स में से एक पीटर लिंच ने कहा है कि अगर हम अपनी पूरी मेहनत से ज़िंदगी में दस कंपनियां भी ढूंढ पाएँ तो हम अपनी सोच से कहीं ज़्यादा वेल्थ बना सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आप इंडियन स्टॉक मार्केट में अच्छा प्रॉफिट बनाने के लिए डेडिकेटेड हैं और टाइम के साथ सीखते हुए आप एक सफल इन्वेस्टर बनेंगे। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का important video winning industry and industry winners strategy के ऊपर, जिसमें हमने जाना कि ये इन्वेस्टिंग strategy क्या है और हम इसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक और शेयर कीजिए। अगर आप इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल करना चाहते हैं तो उसे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। हमारे आगे आने वाले वीडियोस मिस ना हो इसके लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.